जापानी अर्पति की चांद्यात्रा लोगों को भी निमंत्र आठ लोगों को लेकर जाएंगे जाएंगे लोग करवा सकते हैं रजिस्ट्रेशन चांद पर जाने के सपने तो हर कोई देखता है और चाहता है कि ये सपना जल्द पूरा हूँ और अगर आपको पता चले कि आपका ये सपना अब साकार होने जा रहा है तो आपको कैसा महसूस होगा जी हाँ ये हकीकत है और ये मौका दे रहा है एक जापानी अरपती और वो भी बिल्कुल मुफ्त मेड़ जापानी अरपती युसाकू मिजावा ने चान्द के तकर लगाने के चुक लोगों को एक तरह का पहला मौका दिया है दुनिया के चुनिनदा आठ लोगों को मिजावा ने चान्द के सफर के लिए यान मेश सीड़ देने की पेशगश्की है महंगी कलाकृतियों और महंगी स्पोर्ट्स कारों के शौकेन में जावा 2023 में चंद्रमा की यात्रा पर जाने वाले है रिपीट चंद्रमा की यात्रा पर जाने वाले है शुरू में उन्होंने कहा था के उन्होंने अपने साथ छे से आठ कलाकारू को चंद्रमा की यात्रा में शामिल करने के लिए आमंत्रित करने की योजना मराई है लेकिन बुध्वार को उन्होंने ट्वीटर पर एक वीडियो पोस्ट किया और एक व्याप कावेदन प्रिक्रिया का खुलासा किया उन्होंने कहा कि मैं आपको इस समिशन में शामिल होने के लिए आमंत्रित कर रहा दुनिया भर से आप में से आठ लोग मैंने सभी सीटे खरीदी है इसलिए ये एक नीजी यात्रा होगी ऐसे करें रिजिस्टर अगर आप वाकरी चांद की यात्रा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको रिजिस्टरेशन करवानी होगी आप धियर्मून.डर्थ नाम की वेबसाइट पर खुद को रिजिस्टर कर सकते हैं और इसके लिए 14 मार्च तक का समय दिया गया है अगर आपको चुन लिया जाता है तो इसके बाद आपका एक उनलाइन इंटरव्यू होगा और अगर आप उनलाइन इंटरव्यू में भी पास हो गए तो आपको फाइनल इंटरव्यू में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा इसमें आपका मेडिकल चेक अप भी किया जाएगा इस प्रिक्रिया को अगर आपने पार कर लिया तो आपको चंद्रमा पर जाने का टिकेट मिल जाएगा और ये टिकेट पूरी तरह मुफ्त होगा पुलाठ लोग इसमिशन के लिए चुने जाएंगे और चंद्रमा का चकर लगाने की यात्रा छे दिन में पूरी की जाएगी जाने की शर्त बहुत से लोगों के मन में ये सवाल है कि जापान के अरपतिकों मुफ्त में लोगों को चंद्रमा की यात्रा कराने से क्या हासिल होगा इसके पीछे उन्होंने किश्यत रखी है शर्टी है कि वो जिन लोगों को अपने साथ लेकर जाएंगे उन्हें प्रित्वी पर वापस लोटने के बाद लोगों की मदद करने होगी और समाज को नई दिशाद देने के लिए रचनात्म का प्रियोग करने होगी यही वज़ा है कि उन्होंने दुनिया कि अलग-अलग हिस्सों से लोगों को अपने साथ ले जाने के लिए अमद्रित किया है उनका मानना है कि जब ये लोग मिशन से वापिस लोटेंगे तो दुनिया की अलग-अलग हिस्सों में खुश्पू की तरह पहल जाएंगे और इनके अनुभव और रचनात्मक्ता से पूरी दुनिया को लाब होगा डियर मून नाम का ये मिशन 2023 में लॉंच किया जाएगा हालकि इस मिशन के तहत कोई भी सदसे चंद्रमा की सदह पर नहीं उत्रेगा असल में अंत्रिक्ष यान चंद्रमा की परिकर्मा लगाते हुए प्रिथ्वी की कक्षा में पहुँचेगा और इस तरह छे दिन में ये मिशन पूरा किया जाएगा यात्रा पर खर्च इस मिशन के लिए स्टार्शिप नाम का एक रॉकेट तयार किया गया है और इस रॉकेट में बैठ कर दस से बारा लोग चंद्रमा की सेर पर जाएं की अनुमान है कि इस मिशन पर 5 बिलियन डॉलर यानि के 35,000 करोड रुपए खर्चों के और क्यूंके ये कनीजी मिशन है इसलिए जापान के रपती ने इसकी सारी टिक टेंग खरीद ली है अब उन्हें ऐसे आठ लोगों की तलाश है जो इस अध्भुत यात्रा में उनका साथ दे सकी ब्यूर रिपोर्ट पंजाब के स्रिक्रूप